Hello student, today we learn about the catalytic converter. तो catalytic converter जब हम यूज़ करते हैं तो बेसिकली हम पॉल्यूटेंट को रिड्यूस करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। ये एग्जॉस्ट पाइप के साथ लगा होता है basically to reduce the amount of pollutant, जो हार्मफुल पॉल्यूटेंट है उसको रिड्यूस करने का काम आता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे भाई दो तरीके के जो पुराने समय में जब यूज़ होते थे तो वो जनरली जो Catalytic converter थे वो two way catal two way type थे। आजकल जो आते हैं वो थ्री वे टाइप आते हैं Catalytic converter. तो टू वे और थ्री वे में बेसिक डिफरेंस क्या है वो देखते हैं। टू वे में सिर्फ ओनली ऑक्सीडेशन ही होता था, उसमें जनरली एक टर्म हमारी रह जाती थी जिसको हम नाइट्रोजन ऑक्साइड कहते हैं। नाइट्रोजन ऑक्साइड ऐसे का ऐसा जैसा पोल्यूटेंट प्रोड्यूस होता था वैसे ही एग्जॉस्ट में निकल जाता था। यानी टू वे में सिर्फ ऑक्सीडेशन थी, यानी नाइट्रोजन ऑक्साइड जो एक अमाउंट बिग पॉल्यूटेंट है उसको वो मतलब कम नहीं कर पाता था और उसको रिड्यूस नहीं कर पाता। तो अभी हमने three way type catalytic converter use किया है। थ्री वे कैटालिटिक टाइप जो कन्वर्टर है वो रिडॉक्स रिएक्शन करता है। मींस रिडॉक्स रिएक्शन का मतलब है oxidation as well as reduction. यहाँ पर जो मैंने डायग्राम बनाया है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों ही कर देता है। तो पहले तो देखो जो Engineering स्टूडेंट है वो थोड़ी सी केमिस्ट्री भूल जाते हैं, उनको ये नहीं मालूम होता ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन क्या प्रोसेस है। Oxidation is basically process to adding oxygen. Oxygen को ऐड करना है तो ऑक्सीडेशन बोला जाता है। अगर हमने ऑक्सीजन को रिमूव करना है तो उस प्रोसेस को हम रिडक्शन कहते हैं। तो रिडक्शन इज द प्रोसेस जिसमें हम ऑक्सीजन को दूर करते हैं और ऑक्सीडेशन इज द प्रोसेस जिसमें हम ऑक्सीजन को ऐड करते हैं। इन इजी फॉर्म में बता रहा हूं मैं, कोई इलेक्ट्रॉन के बारे में नहीं बोलूंगा इसके बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले जो Catalytic converter है वो ऐसे करके आपको शो किया गया, ये हनी कॉम स्ट्रक्चर है, जैसे मधुमक्खी का छत्ता होता है वैसे ये बना होता है, क्योंकि हम ज़्यादा area of cross section reaction के लिए रखते हैं। तो ये रिडक्शन जो जोन है वो बेसिकली प्लेटिनम और रोडियम की बनी होती है, और जो ऑक्सीडेशन है वो प्लेटिनम एंड पैलेडियम की बनी होती है। तो ये एक तरीके के कैटलिस्ट हैं जो कि कन्वर्जन करने के काम आते हैं। तो यहाँ से मैंने हाइड्रोकार्बन जो अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन रह गए वो यहाँ से आए, कार्बन मोनोक्साइड आई, नाइट्रोजन ऑक्साइड ऑक्साइड आई। दिस इज द मतलब ये मैं कह सकता हूँ ये जो मेरी साइड है ये इंजन के एग्जॉस्ट से कनेक्ट है, ठीक है, एग्जॉस्ट से कनेक्ट है, तो यहाँ से आ रही है। और ये इस पूरे को हम मफलर ही कहते हैं, this is whole is muffler. इसके ऊपर स्टील की कोटिंग की जाती है यहाँ पर, यहाँ पर कि गर्मी मतलब बाहर से जो हमारा मफलर है वो ठंडा रहे। तो इसके बाद हम देखते हैं, सबसे पहले हमने हमने सेंसर के बारे में कोई बात नहीं करनी, बाद में जनरल डिस्कशन कर लें पहले।
ये hydrocarbon carbon monoxide and nitrogen oxide यहाँ पर आए। रिडक्शन में प्लेटिनम और रोडियम की मदद से ये जो नाइट्रोजन ऑक्साइड था बेसिकली इसने ही रिडक्शन जोन में बेसिकली ये एनओएक्स ही काम करता है। तो एनओएक्स ने क्या किया NOx is breaked into nitrogen plus oxygen nitrogen oxygen में कन्वर्ट हो गया। मतलब ये बेसिकली ये यहाँ पर टूटा और hydrocarbon and carbon monoxide generally ऐसे की ऐसे ही यहाँ पर बाहर आ जाती हैं। ठीक है? कई बार क्या होता है कार्बन मोनोक्साइड ऑक्सीजन रिएक्ट हो जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड भी आ जाती है बट जनरली जो इसका आउटपुट है वो यही होता है। ठीक है? कई ऑथर्स ने लिखा है बट बेसिकली यही है। तो उसके बाद ये जो ऑक्सीडेशन जोन है, उसमें हमने ऑक्सीजन ऐड करना है। तो ऑक्सीडेशन जोन में ये प्लेटिनम एंड पैलेडियम ऐसे यूज़ किया जाता है कि नाइट्रोजन तो एज it is वैसे ही निकल जाए, लेकिन ये जो कार्बन मोनोक्साइड और ऑक्सीजन है, ये दोनों रिएक्ट हों और हाइड्रोकार्बन प्लस ऑक्सीजन रिएक्ट हो, जिससे हाइड्रोकार्बन और ऑक्सीजन जब रिएक्ट हो तो एक तो CO2 बने और दूसरा वो पानी कन्वर्ट हो जाए, यानी कि H2O में कन्वर्ट हो जाए। ठीक है? तो this is the oxidation reaction देखो, ये जो गैसेस हैं, ये ज़्यादा इतनी ज़्यादा खतरनाक नहीं है, ये पानी वैसे ही खतरनाक नहीं है नाइट्रोजन वैसे ही होता है कार्बन डाइऑक्साइड भी वैसे हमारे एटमोसफेयर में होता है, लेकिन हाँ अगर ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाए, जिससे ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट होता है तो तो करके ये भी थोड़ी सी, थोड़ी बहुत सी हार्मफुल हम इसके कह सकते हैं। तो अब जनरल रिएक्शन देखते हैं इसके तो देखो ये आपने याद करना है, किसी भी एग्ज़ाम में ये पूछे जाएँ तो आपको ये हेल्प करेंगे। रिडक्शन जोन में आपने ये याद करना है सर रिडक्शन जोन में प्लेटिनम एंड रोडियम तो यहाँ पर प्लेटिनम एंड रोडियम लिख लेना अपने आप, यानी ये जो रिडक्शन जोन है, यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया? Platinum and platinum and rhodium ठीक है, यहाँ पर पैलेडियम एंड प्लेटिनम ठीक है तो नाइट्रिक एसिड जो नाइट एनओएक्स जिसे कहते हैं, वो बेसिकली टू टाइप्स का होता है N nitrogen oxide and nitrogen dioxide तो ये नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ये नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन और ये नाइट्रोजन प्लस ऑक्सीजन में ब्रेक कर दिया। ठीक है this is reduction zone oxygen को अलग करना ऑक्सीजन को अलग करना ही हमारा रिडक्शन जोन होता है। ठीक है, अलग कर दिया। ऑक्सीडेशन प्रोसेस में क्या है? ऑक्सीडेशन में आपने कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोकार्बन ये पहले भी टू वे Catalytic converter यही काम करता था तो कार्बन मोनोक्साइड को ऑक्सीजन से ऐड किया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीजन से रिएक्ट किया, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर बन गया। तो ये आपने याद करना है एज it is. बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स। तो उसके बाद एक सेंसर लगा दिया जाता है जिसे हम लैम्डा सेंसर कहते हैं। ये देखो, ये इनपुट के पास भी एक लैम्डा सेंसर लगा है, ये आउटपुट के पास भी लैम्डा सेंसर लगा है। ये बेसिकली ऑक्सीजन लेवल चेक करता है। जब यहाँ से इनपुट आता है वो ऑक्सीजन चेक करता है। सपोज ये इनपुट है, ये ऑक्सीजन का लेवल है, जैसे यहाँ से यहाँ से यहाँ, ये आपको एक पैटर्न शो कर दिया गया है, ये पैटर्न है इनपुट का। अगर आउटपुट का पैटर्न ये वाइट वाला पैटर्न है, अगर ये कम होकर ऐसे बन रहा है वाइट में, तो तो यानी ये जो हमारा